घर में शादी है तो मात्र एक लाख इकसठ हजार रुपए में परिश्रम पैराडाइज के 25 लग्जरी कमरे, दो हॉल गार्डन संपूर्ण डेकोरेशन के साथ उपलब्ध हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करें अथवा जसवाड़ी रोड पर विजिट जरूर करें।
इस दौरान भोले की बारात में मौजूद थी।
प्रत्येक वर्ष मध्य प्रदेश के खंडवा के पदमनगर थाने के अंतर्गत आने वाले DadajiMandir से भोले की बारात निकलकर जलेबी चौक पर स्थित महादेवगढ़ मंदिर पहुंचती है।
युवाओं में खासा उत्साह देखा गया, महिलाओं में खासा उत्साह देखा गया। भोले की बारात को देख।
हजारों हजार श्रद्धालु आपको बता दें इस भोले की यात्रा में सम्मिलित होते हैं। पुलिस प्रशासन की बात करें तो भोले की बारात को लेकर पुलिस प्रशासन हमेशा से मुस्तैद रहा है, क्योंकि इस बार बहुत ज़्यादा संख्या आने की उम्मीद है। बाहर से भी लोग आ रहे हैं, गांव से भी लोग आ रहे हैं। ऐसे में कानून व्यवस्था बनी रहे, क्योंकि आपको बता दें कि जब भी किसी भी जिले में, शहर में अगर बात करें खासकर, भारी संख्या में भीड़ आती है तो उस स्थिति में कानून व्यवस्था बनाए रखना पुलिस के लिए चैलेंजिंग होता है। कानून व्यवस्था की बात करें तो KhandwaPolice हमेशा से इस तरह के इवेंट के लिए तैयार रहती है। आपको बता दें खंडवा में महाशिवरात्रि के दिन यानी कल, क्योंकि केवल भोले की बारात ही नहीं अपितु सभी शिव मंदिरों में भारी भीड़ रहेगी। 500 से ज्यादा जवान केवल भोले की बारात के लिए तैयार रहेंगे और शहर में अन्य जगह पुलिस बल भी तैयार रहेगा। महादेवगढ़ द्वारा निकाले जाने वाली भोले की बारात के साथ ही शहर व जिलों के मंदिरों में सुरक्षा बंदोबस्त के लिए पुलिसकर्मी तैनात किए जाएंगे। किसी भी तरह की अप्रिय घटना ना हो इसको लेकर ड्रोन और सीसीटीवी कैमरे से पुलिस अधिकारी पूरे कार्यक्रम पर नजर रखेंगे। इसके लिए स्पेशल कंट्रोल रूम के अलावा अन्य अधिकारी भी इस पूरे मामले को लेकर अपॉइंट किए गए हैं। ड्रोन कैमरे की भी पूरी तैयारी कर ली गई है। आरआई पुरुषोत्तम बिश्नोई ने बताया कि शिवरात्रि के त्योहार को देखते हुए सुरक्षा के बंदोबस्त कड़े किए जा रहे हैं। सुरक्षा में किसी तरह की चूक ना हो इसके लिए शहर से तीन कंपनियां बुलाई जा रही हैं, अन्य शहरों से बुलाई जा रही हैं। इनमें 34 battalion Dhar, PTS Sagar, first battalion Indore सहित 15 वाहिनी के 300 जवान तैनात होंगे। 200 की ड्यूटी शहर और बाकी की Omkareshwar में रहेगी, जो सुरक्षा प्लान के तहत अलग-अलग पॉइंट पर तैनात रहेंगे। आपको बता दें वहीं महादेवगढ़ की शोभा यात्रा में पुलिसकर्मी अपने-अपने हथियारों और पूरे सा-, साधन संसाधनों के साथ ड्यूटी करेंगे। सेफ्टी जैकेट, वज्र वाहन, पुलिस वैन समेत अन्य गाड़ियां भी मौजूद रहेंगी। पुलिस हर स्थिति के लिए अलर्ट रहेगी, जिससे वहां किसी तरह की दुर्घटना न घट सके। असामाजिक तत्वों पर भी पुलिस की पैनी नजर बनी हुई है। सीसीटीवी ड्रोन कैमरे से खंडवा शहर के कई इलाकों पर नजर रखी जाएगी। हाई राइज बिल्डिंग पर भी पुलिस के जवान तैनात रहेंगे और दूरबीन से यात्रा सहित अन्य स्थानों पर शहर में नजर रखी जाएगी। दूसरी ओर Omkareshwar में भी ज्योतिर्लिंग होने की वजह से भक्तों का सैलाब उमड़ने की उम्मीद है। ऐसे में वहां भी विशेष इंतजाम रहेंगे। ट्रैफिक से लेकर सुरक्षा बंदोबस्त के लिए टीम तैयार रहेंगी। आपको बता दें भोले की बारात को लेकर पुलिस प्रशासन विशेष तौर पर अलर्ट है। और आपको बता दें कि पिछले दिनों खंडवा में जो घटनाक्रम हुए हैं उसको लेकर पुलिस किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए बाहर से पुलिस फोर्स, बटालियन, पीटीएस सभी जगह से जवान बुलाए गए हैं। और आपको बता दें भोले की बारात के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। शहर में सुरक्षा व्यवस्था, कानून व्यवस्था बनी रहे, आम जनमानस कल त्योहार को अच्छे तरीके से उत्साहित होकर मना सकें और पुलिस प्रशासन इसको लेकर उन्हें सभी को सुरक्षा देने के लिए अपनी पूरी तैयारी कर चुका है और लगातार अधिकारियों की बैठक भी हो रही है। आपको बता दें कि कल भोले की बारात सहित शिवरात्रि को लेकर KhandwaPOLICE प्रशासन हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार है। और आपको बता दें कि पुलिस का जो सिस्टम है उसके अलावा जो एजेंसी रहती है वो भी अपने अपने तरीके से काम कर रही है। पुलिस हर उस गतिविधि पर नजर बनाए रखी है जो इस त्योहार में शांति के शांति बनाए रखने के लिए जरूरी है। और आपको बता दें कि आ, किसी भी कीमत पर KhandwaSP विवेक सिंह का कहना है कि जिले और शहर में शांति व्यवस्था भंग नहीं होने दी जाएगी। गुंडे बदमाशों पर लगातार नजर बनी हुई है और अलग अलग जगह पर पुलिस जवान तैनात रहेंगे। इसको लेकर पूरे रूपरेखा बना ली गई है। और आपको बता दें पुलिस और प्रशासन की महाशिवरात्रि को लेकर तैयारियां जोरों पर हैं।
परिश्रम पैराडाइज, अपने सपनों को पूरा कीजिए अपने बजट में। 25 रूम, दो गार्डन, दो हॉल, कंप्लीट कैटरिंग और डेकोरेशन की सुविधा। साथ ही आप पाएंगे pure veg family restaurant, cafe और रुकने ठहरने की उत्तम व्यवस्था। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें। पता रामनगर के पास, जसवाड़ी रोड, खंडवा।